नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे सिंपल ऑर्गेनिक गार्डन में। आज आपसे मैं बात करूंगी Eranthemum Plant के बारे में। तो देखिए, इसमें जो है कई वैरायटी आती है। इसमें कलर, मेरा वाला जो कलर है, मेरे पास जो वैरायटी है उसका कलर आप देखिए, Black Eranthemum बोलते हैं इसको, लेकिन ये बिल्कुल प्योर Black तो नहीं है। ये है जैसे कि बीटरूट का कलर होता है ना, चुकंदर का, उस तरीके का ये कलर है। बहुत डार्क है, उससे भी डार्क है, इसीलिए ये Black Black सा, जैसे आप दूर से देखेंगे ना तो ये Black Black सा कलर दिखता है। ये काफ़ी कलरफुल लुक देता है आपके Plant को, ये देखिए। और आपको बताऊं मैं, ये पत्तियां कुछ इस तरीके से ऐसे हो रही हैं, वो इसका रीज़न ये बताऊं मैं, आप इसकी हाइट देखिए कैसे बढ़ गई है, कितनी ज़्यादा। ये देखिए, ये देख रहे हैं, इसकी हाइट जो है ना इसमें पाँच फुट के आसपास हो चुकी है। और इसको मैंने कैसे लगाया था, मैंने लगाया था कटिंग से, बिल्कुल एक पतली सी कटिंग मैंने कहीं से ली थी और देखिए कटिंग से मैंने लगा दिया था और ये लग गया है। तो इसको ये देखिए, इसको कटिंग से लगाना इतना ज़्यादा आसान है, इतना आसान है कि आप इसको बस दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये देख रहे हैं ना, इतनी सी बस ऐसे कोई कटिंग आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने अभी कल ही लगाई है। एक्चुअली क्या हुआ था, मेरा गमला यहाँ पे, हमारे यहाँ पे काफ़ी बारिश वारिश हुई है ना, दो तीन दिन से बारिश बहुत हो रही थी, हवा हवा बहुत चल रही थी। तो ये जो है, ये Plant ऐसे मेरा ऊंचा रखा था और गिर गया था, तो ये स्टेम टूट गई थी। तो बस इसको, ये इतना हिस्सा, ये जो है ना लीफ नोड एरिया वाला, ये एक और ये दो, इतना हिस्सा आप ऐसे मिट्टी में डाल दीजिए, ऐसे करके, हम्म, ऐसे करके बस। और ये इसमें बहुत जल्दी करीब दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर इसमें से रूट बन जाती है। ये तो खैर कोलियस लगा हुआ है, ये देखिए ये मेरा कोलियस है। तो बस किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, जो भी आपके कोई गमले में हो। तो बस मैंने यही किया था, साइड में लगा दिया था इसको और इसके जो है रूट बन गई थी बहुत ही जल्दी से। इसकी आ, कोई ऐसी स्पेशल केअर नहीं करनी होती है, बस ये था कि मैंने जब लगाया था तो ये बढ़ता बहुत तेज़ी से है, तो मैं यहाँ से क्या करती रहती हूँ ना कि ऊपर की पिंचिंग कर देती हूँ। जैसे ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये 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 देखिए, यहाँ से ऐसे पिंचिंग कर देती हूँ।
और इसको बस जैसे नॉर्मल पानी देना होता है कि मिट्टी आपको ऊपर से लगे सूख जाए तो आप उसको पानी दे दीजिए। और करीब इस Plant को लगे हुए, मतलब इस कटिंग को लगाए हुए मेरे को दो साल के आसपास हो रहे हैं। तो इसमें अभी एक बार एक कीड़ा लगा था, जैसे कि ये देखिए आप इस तरीके से। तो मैंने वही अपना घर का बनाया हुआ पेस्टिसाइड का यूज़ किया था। मैंने अभी थोड़े दिन पहले एलोवेरा का बनाया था, तो अब बिल्कुल साफ़ सुथरा है, कोई कुछ इसमें नहीं है, तो ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, बस एक ही बार लगा था। तो उस तरीके से इसका ये देखिए ऐसा हो गया था इसके पत्ते। बाकी जो है आप अपना अभी देखिए मैंने अपने गार्डन में ही इसको ऐसे रखा हुआ है, जहाँ पे मेरा ये मोगरा रखा है या फिर ये चंपा रखा है, चम चांदनी वांदनी सब रखे हैं, बस ऐसे ही धूप में रखा हुआ है ये Plant. आप इसको अगर अंदर रखोगे तो इस तरीके से कलर नहीं आएगा इतना। आ, बिल्कुल आ, जो वैसी गर्मी होती है ना, छियालीस डिग्री वाली, आ, मतलब फोर्टी डिग्री के ऊपर वाली जो गर्मी होती है, उसमें तो मत रखिएगा धूप में। उसमें हम सारे प्लांट्स को भी नहीं रखते हैं, थोड़ा शेडी एरिया में ही रखते हैं, पार्शियल शेड में रखते हैं, मॉर्निंग की सनलाइट में रखते हैं। पानी आप उतना दीजिए जैसे कि मिट्टी जब आपको ऊपर की लगे सूखी हुई तो आप पानी दे दीजिए। फर्टिलाइज़र ऐसा कोई ख़ास इन सब प्लांट्स को मैं नहीं देती हूँ, तो मैं आपको कुछ ऐसा नहीं बता रही हूँ। हाँ, बल्कि यह है कि जब मिट्टी तैयार करिए तो तभी जो है अपना वेल ड्रेन सॉइल तैयार करिए। किसी भी तरीके के कोई भी Plant आपका हो, कोई भी, भी Plant हो, उसमें मतलब वो ऐसी मिट्टी नहीं पसंद करेगा कि उसमें पानी रुका रहे। पहले से रिच सॉइल तैयार करिए तो आपका जो है Plant बिल्कुल अच्छा ग्रो करेगा। अब रिच सॉइल की बात है तो खाद और मिट्टी और सैंड, ये तीन तीनों चीज़ें आप अपना इक्वल क्वांटिटी में ले लीजिए। कई बार अब मेरे से भी सब लोग पूछते हैं कि मैम मिट्टी कहाँ से आप लाते हो, कमी रहती है। मेरे पास भी वाकई में मिट्टी की कमी रहती है। उसके लिए वीडियो मैं एक अलग से बनाऊंगी कि मैं क्या करती हूँ। तो थोड़ा ये है कि आपको मिट्टी कम हो तो आप कोकोपीट यूज़ कर लो। और बस इस Plant में ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही बिल्कुल हार्डी Plant है। तो देखिए ये इस तरीके से है, काफ़ी अच्छा लगता है, सुंदर लगता है, मतलब गार्डन को एक जिसको बोलेंगे ना कि कलरफुल लुक दे देता है। इसके अपने पत्ते और भी इसमें वैरायटी आती है ना दोस्तों, ग्रीन कलर के उसके बिल्कुल शाइनी से रेड रेड से पत्ते होते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। आपको अगर मैं बताऊं तो इस Plant की कटिंग को लगाने के बाद मैंने इसकी कोई स्पेशल नहीं केअर की, बस इतना किया था कि जिस गमले में, जैसे मैंने इसमें आपको बताया ना कि मैंने इसमें ऐसे कोलियस वाले गमले में ऐसे लगा दिया है, ये भी कोलियस, कोलियस भी कटिंग से ही लगाया है। तो हुआ ये कि बस जब ये लगा कि हाँ ये Plant लग गया है, तो बस इसको निकाला और एक, जैसे कि मैंने आपको मिट्टी बताई है, बस मैंने मिट्टी में लगा दिया। और इसको अपना दो तीन घंटे के भी सनलाइट में रखेंगे तो भी ये चलेगा, कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा सनलाइट चाहिए या कुछ है। तो चलिए अब आपको मैं अपने गार्डन में कुछ और भी दिखा दूँ। ये देखिए इस टाइम जो है ये खिला हुआ है मिड डे फ्लावर, ये बारह बजे के बाद ही खिलता है। और मेरा इस वाले बोगनवेलिया में भी फ्लावरिंग शुरू हो गई है। ये देखिए, ये अभी बस बिल्कुल हल्का हल्का छोटा छोटा सा है ना, तो दिख नहीं रहा है कलर, इधर दिख रहा है, दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है ना, ये आ, इसी में ही मैंने बिल्कुल पानी देना बंद कर दिया था। मैंने इसका वीडियो बनाया था सब में। अभी तो बस कुछ दिन में ये भर जाएगा, तब मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, और ना ये मैंने जो बहुत ही कम मिट्टी, बहुत ही कम मिट्टी में ये जीन्स वाला बनाया है ना, प्लांटर जीन्स के कपड़े वाला, तो इसमें मैंने सीड्स डाले थे विंटर के। तो ये देखिए, ये सब जो है सीड्स, क्योंकि ये सीड्स ऐसे डाले हैं ना जो अभी के मतलब थर्टी टू डिग्री टेम्परेचर वाले या थर्टी के मतलब आसपास टेम्परेचर वाले हैं, ये ये अपना हो जाते हैं। इनको कुछ हार्डी हार्डी से सीड डाले हैं, मतलब बहुत ही वो पिटूनिया और ये सब नहीं डाले मैंने। और यहाँ पे मैंने ये स्वीट पी का भी डाला था, ये देखिए, ये स्वीट पी मैंने उसके स्वीट पी मतलब वो ग्रीन पी, मटर वाले ग्रीन पी नहीं, स्वीट पी फ्लावर वो डाला है। तो इस वजह से फिर यहाँ पे एक स्टिक लगा दी है क्योंकि इसको सहारे की ज़रूरत है। अभी थोड़े दिन में फिर दिखाती हूँ मैं आपको। चलिए भाई, अब मिलती हूँ आपसे मैं और किसी अच्छे से वीडियो में गार्डनिंग के। तो धन्यवाद।